डाक्टर साब, सुहाग रात में दुलहा दुलहन में कौन पहले एक दूसरे को नजदिक लेना है? रोमान्स में दिल्चस्पी दिखा कर आगे बढ़ना है। प्रकार क्यों लजजा भी होती हैं क्योंकि वो दुलहा नया वाला है। उसे बाचित करने के लिए ही उसका तौर संकुछ होता है। वो कामरे में दुलहकिन, कामरे में आकर आशी खड़ी होती है। तब दुलहक क्या करना है? उसको प्रेम से आकर फलंग पर बैटने को पूछ रहा है। उसको आखवान करना है अपने बगले में बैटने के लिए तब उससे जो जिस प्रकार के लजजा होती है थोड़ा सा कम होता है। उसको अबगाद थोड़ा थोड़ा उसको स्पर्श से थोड़ा सा अपने प्यार को दिखाना है। नहीं तो दलहिन में एक प्रकार का संकुच होता है क्योंकि एक दलह ये नया वाला है इसके पहले उसका पुर्ष्य का स्फर्ष्य का भी किसी प्रकार का अनुभू नहीं होता इसलिए इस प्रकार के संकुच है लज्जा से वो ऐसा दूर रहती है दलहिन तब दलहां प्रेम से प्यार से अपने पास लेना उससे थोड़ा सा रॉमांटिक बात चीत करना उसके बाद थोड़ा से किस करना उसके किस करने से इसके उसके मेन थोड़ा से प्रिती एक प्रकार का प्यार बढ़ेगा एक प्रकार के इसपे आकर्ष बढ़ेगा तब थोड़ा थोड़ा बाधשीत में उनको बहुत नजीक लागा चुनकि द्वालखिन में एक डर होती है, संकुछ होता है, लजजा होती है इस वज़े से दुलहिन कभी भी बहुत हो इनिशियोट नहीं ले सकती है इसलिए सुहागरत कौन पहाले अपने उनको नज़िक लेना है रॉमास में देलचे से दिखाना है तो पहाले तो दुलहा करना है वर नहीं वर करना है उधू कुने वैसा करने से तब जीरे दीरे उसकी मन में दुलहिन की मन में संकुछ होता है डर होता है दूर होता है पहाले कुछ समय तक एक आधा गंटा गंटे तक बातचीत में रखना है रोमांटिक बातचीत करना है वैसा करने से उसके बाद माजुन भाग लेना तो पहले थोड़ा थोड़ा फोर प्ले करना है आंखों में बहुत क्रेजी लुक्स क्रेजी उसको देख रहा है बहुत क्रेजी से उनके आंखों में देना बहुत रोमाइंटिटा करना ऐसा करने से उसको उसके प्रति एक प्रकार का आता है इसलिए कौन पहले ये तो दिल्चेस भी दिखाना है तो वो तो दुला करना है दुला करने से दुल लेकिन धीरे धीरे उसके बाहों में बंध हो जाती है और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाईए झाल करना है